नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
हज़ीमत कहना चाहिए। और हज़ीमत इस तरह से है कि कभी कभी हम अपना बनाने के लिए ना वो पॉलिटिकल सियासी बयान ऐसा दे देते हैं, सियासी
आप किस तरह देख रहे हैं? एक तरफ तो हमारे पास इंटरनेशनल रिजर्व जो हैं वो ख़त्म हो रहे हैं। हमारे
IMF मोहतात रहा। मीनवाइल जो इसहाक डार साहब जो है, आपने जो भी सवाल भी किया, डार साहब को लेकर आए ये मैदान में और डार साहब ने वही जाल बिछाया था। अब आए और उन्होंने कह दिया मेरा जी 25 साल तजर्बा है IMF से डील करने का, मैं जानूं IMF जाने। IMF ने जो है इनको पूरा इनका 25 साल के जो तजर्बे का निचोड़ था ना, जो IMF को भी मिला था इनसे, वो इन पे पूरा आजमा दिया। अब हुआ ये कि इसहाक डार साहब ने IMF को घुमाने की कोशिश की, कभी सैलाब की कहानी डाल के, कभी कोई कहानी डाल के, IMF इनके जो है ना चक्कर में नहीं आया।
हुए या भाई IMF programme में जाओ, उसको एम्ब्रेस करो और कहो लोगों को कि कसो बेल्ट, हाँ, और पॉलिटिकल फॉल आउट होगा और उसका क्या कहते हैं, you take the hit, या निकल जाए इस्तीफा।
बयानात ऐसे कि जिसके नतीजे में एक हमें हज़ीमत या शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। और उसमें शहबाज शरीफ साहब ने ये कल ख़िताब किया और एक ख़िताब में उन्होंने कहा कि मुझे जो है वो IMF की MD की तरफ से कॉल आई और मैंने उस पर उनसे उनको कहा कि वो मईशत के हवाले से और सैलाब के हवाले से सारी बात हुई।
मईशत के हवाले से गुफ्तगू की। जी,
उसके बाद जो अलामिया जारी हुआ वज़ीर आज़म हाउस से, उस अलामिये में भी कहा गया कि जी शहबाज शरीफ साहब को IMF की जो MD है, मैनेजिंग डायरेक्टर, उनकी तरफ से कॉल आई और उसमें उन्होंने कहा कि हम सारे मामलात को देखेंगे, मुश्किल वक्त में देंगे।
मुश्किल वक्त में आपका साथ देंगे।
ये बड़ा कम इस तरह से हुआ है कि IMF की तरफ से एक अलामिया जारी हो जाए और उसमें कहा जाए कि हमारी MD ने आपके वज़ीर आज़म को कॉल नहीं की थी,
बड़ी शर्मिंदगी की बात।
और वो जो है वो उन अलामिया जारी हो गया और उसमें वो कह रहे हैं कि जी ये जो टेलीफोन कॉल है ये शहबाज शरीफ साहब की दरख्वास्त पे की गई थी।
क्योंकि अलामिया में कहा गया कि उनकी कॉल आई थी तो उन्होंने कहा नहीं, हमने कॉल नहीं की थी, इनकी तरफ से कहा गया था कि आप कॉल शहबाज शरीफ साहब बात करना चाह रहे हैं, जिसके बाद जो है वो शहबाज शरीफ साहब को से बात हुई।
कॉल की गई।
जी कैसी बात हुई जो इस मरहले पे जब पहले ही आपके ताल्लुकात कशीदा हैं एक दूसरे पे, जो है किसी किस्म IMF से आपने पैसे लेने हैं नहीं लेने, क्या कुछ करना है। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात यह है कि इसहाक डार साहब ने एक और बयान दिया है, उनके जो मोतियों से लिखे गए बयानात हैं उनमें से एक ये है कि हमारे 4.5 अरब के ज़ख़ायर नहीं हैं बल्कि 10 अरब के हैं, और जो लोगों ने पैसे रखे हुए हैं वो भी हमारे ही हैं।
नहीं, 10 अरब के
मतलब वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो लोगों ने अपने बैंकों में पैसे रखे हुए हैं वो भी, हाँ ये जो हमारे ये जो सब कुछ 82-83 रुकनी काबीना चल रही है वो हमारे ही हैं।
वो भी हमारे हैं।
अब इसमें यहाँ पर डार साहब को फिर ज़रा एक, इससे पहले कि कोई और बयान नहीं आ जाए या कोई और कोई इस बयान के ऊपर उनको तो खैर मुझे नहीं पता कि ये हजीमत वगैरह इस सेटअप या हमारे जो इस मुल्क में एलीट है, तमाम की तमाम सारी पार्टियां या जो भी पार्टियों से अजीब से कुछ लोग हैं, मैं तो उसमें सियासतदान भी हैं, वो तो बदमाशी है, इसहाक डार साहब को नहीं कह रहा मैं, उनसे हट के एक बड़ा सा गैंग है वो अजीब। अब उसमें हुआ क्या है, हुआ यह है कि 4.5 अरब के ज़खायर हैं। अब ये इस बात को 4.5 अरब के ज़खायर हैं जो कि यानी स्टेट बैंक के पास हैं, गैर मुल्की ज़खायर, कल से हम बात कर रहे हैं ना।
जी
और 5.5 अरब जो है वो लोगों ने अपने डॉलर अकाउंट में पैसा रखा हुआ था। तो 4.5 और 5.5 को मिला के उन्होंने कह दिया 10 अरब।
जी।
अब डार साहब की खिदमत में गुजारिश है, और वो गुजारिश ये है कि जो 5.5 अरब लोगों ने अपने डॉलर अकाउंट में रखा हुआ था, स्टेट बैंक ने उसमें से 4.5 अरब कर्जा ले लिया हुआ है, उसमें से भी। यानी इसहाक डार साहब ये कहना चाह रहे हैं कि ये मेरी जेब में क्या है पैसा, ये भी उनका है, आपके बटुए में क्या है ये भी उनका है, वो बच्चा जो जा रहा है मार्केट में ये पैसा भी उनका है। वो जो लोगों ने अपने डॉलर अकाउंट रखे हुए हैं वो डॉलर नहीं है लोगों के अकाउंट्स में, वो स्टेट बैंक ने कमर्शियल बैंकों से कर्जा ले लिया है।
वो भी इसहाक डार साहब के हैं।
यानी आप जाएं और जाके कहें कि जी मैंने वो $50,000 रखे थे ना अपने डॉलर अकाउंट में, मुझे दे दें, तो बैंक कहेगा एक मिनट अभी आपको क्यों चाहिए, क्या चाहिए, क्योंकि बैंक में नहीं है वो पैसे, स्टेट बैंक ने ले लिए हैं उधार। और उसको मिला मिलू के अगर उसको वहां रह गया 1 अरब, 5.5 अरब डॉलर थे लोगों के, उसमें 1 अरब पड़ा हुआ है, उसको मिला के 5.5 अरब बनते हैं, वरना 4.5 अरब है।
यानी जो पब्लिक के पब्लिक के जो 5.5 अरब डॉलर्स थे, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, लोगों के, जिसका कोई ताल्लुक नहीं था ये गैर मुल्की ज़र मुबादला और ये और वो सारा जो ज़खायर वख़ायर, पब्लिक ने जो 5.5 रखवाए हुए थे लोगों ने डॉलर अकाउंट, उसमें से स्टेट बैंक ने 4.5 अरब डॉलर लोन ले लिए और वो ही शो हो रहा है वो 4.5 अरब के ज़खायर में। और जो लोगों के डॉलर अकाउंट थे उसमें 1 अरब रह गया सिर्फ। अब डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि 10 अरब, अगर हम उनको भी मिला लें, इनको भी मिला लें तो 5.5 अरब डॉलर हैं टोटल। कमर्शियल बैंकों में जो डॉलर पड़े हैं वो और जो स्टेट बैंक के पास पड़े हैं वो 5.5 अरब डॉलर हैं टोटल। अच्छा, तो ये एक अजीब बयान। फिर उसके बाद एक तीसरी खबर,
पास अदायगियां करने के पैसे नहीं हैं। पाकिस्तान सैलाब से बाद की जो बहाली का अमल है उससे भी दो चार है और डोनर कॉन्फ्रेंस जिससे बड़ी उम्मीदें हैं, आपको लगता है कि उस तरह मदद हो पाएगी जिस तरह पाकिस्तान उम्मीदें कर रहा है?
जी अस्सलाम वालेकुम, thank you very much. देखें, जो अभी अपडेट आई है उसमें तो एलोकेशंस जो है वर्ल्ड बैंक, ADB, IDB की तरफ से, जापान और चाइना और काफ़ी और कंट्रीज़ की तरफ से है। लेकिन इशू ये है कि इनकी टाइमिंग जो है अभी कंफर्म नहीं है कि टाइमिंग किस तरह से होगी। जैसे कि IDB की बात हो रही है 3 बिलियन डॉलर्स की, तो वो 3 साल के अंदर आपको आने हैं और डेवलपमेंट एफर्ट्स होनी है। तो हमें तो इस वक्त आज ज़रूरत है डॉलर्स की और आज ज़रूरत है अपने कर्ज़ों की अदायगियाँ करने की, जिसके लिए हमें कम से कम जो है 5 से 8 अरब डॉलर्स चाहिए, जो कि हमारी ये 6-8 महीने या साल एटलीस्ट जो है वो इकॉनमी को चला सकता है और आपकी कर्ज़ों की अदायगियाँ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता हो सकती हैं और कुछ रोल ओवर्स हो जाएंगे साथ में उसके साथ होगा। तो हमें आज चाहिए नंबर 1। सेकेंडली, कुछ ऐसे एक्शंस हैं होने चाहिए जो कि नहीं लिए जा रहे। सिर्फ डिपेंडेंस इस पर या रिलायंस इस पर की जा रही है कि जी हमें चाइना या तो पैसे दे देगा, रोल ओवर कर लेगा, UAE roll over कर लेगा अपने 2 अरब डॉलर, या फिर सऊदी अरेबिया 3 अरब डॉलर हमारे आर्मी चीफ मिले हैं कल और अब UAE वो जा रहे हैं, तो उसके फॉलोअप में जो है हमें 3 अरब डॉलर मिल जाएंगे। तो देखें ये अक्लमंदाना फैसला नहीं होता। जब भी आप क्राइसिस लाइक सिचुएशन में होते हैं, जब आपको आपके जेब में पैसे कम होते हैं और आपके कर्जे ज़्यादा होते हैं और आपके घर जो है वो फिर एक तरह से उसमें एक्टिविटी नहीं होती, तो मेरे ख्याल में ये हमें करना चाहिए कि हमें IMF के साथ बैठ के एक पॉजिटिव तरीके से ये सारे मामलात हल करने चाहिए जो IMF को हम बहुत ज़्यादा इस वक्त फ्रस्ट्रेट कर चुके हैं कि जी एक तो वो हमें पैसे दे, ऊपर से हम अपनी डिक्टेशन करें, ये नहीं हो सकता। आप जब इस पोजीशन में नहीं है कि आप डिक्टेट कर सकते हैं तो उस वक्त तक आप नहीं कर सकते। सेकेंडली, वो ये कहता है कि जी आप करेंसी को मार्केट रेट्स पे ले आए, तो मेरे ख्याल में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आप मार्केट रेट्स पे ले आए, मार्केट वैसे भी 260, 255, 270 बहुत वेरिड जो है ना वो रेट्स चल रहे हैं। तो देखें ये मार्केट के लिए भी अच्छा होगा कि इंटर बैंक को डिवैल्यूएशन करके या एक मरतबा सेटल करके मार्केट रेट पे ले आए डॉलर को, उससे ना प्राइस डिस्कवरी हो जाती है कि फिर ना स्पेकुलेशन नहीं होगी, फिर एक्सचेंज का स्पेकुलेशन नहीं कर पाएंगी कि ठीक है एक रेट आ गया तो अब उसके ऊपर नीचे हम स्पेकुलेट नहीं कर सकते। ये जो इस तरह की चीज़ें ना जिस पर आप एक तरफ करेंसी रोक देते हैं आर्बिट्रेरीली और दूसरी तरफ करेंसी बढ़ने देते हैं, उससे देखें ग्रे मार्केट क्रिएट हो गई है।
हाँ।
हुंडी हवाले की मार्केट को ये 1.7 बिलियन डॉलर्स की क्रिएट हो चुकी है 3 महीने में। फिर आपकी जो है ना स्मगलिंग अपनी जगह चल रही है, अफगान बॉर्डर्स आपने बंद नहीं किए हैं।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, पाकिस्तान के लिए IMF पैसा देने की बजाय शर्मिंदा कर रहा है। जिस तरह से पाकिस्तान के वजीर आजम ने अपनी थोड़ी छवि निखारने के लिए लोगों को बेवकूफ़ बनाया था कि IMF की MD ने उनके पास खुद कॉल किया है, लेकिन उसका एक दिन के अंदर ही IMF की MD ने जवाब दे दिया और पाकिस्तानी PM दुनिया में शर्मिंदा हो गया है, क्योंकि पाकिस्तान के एक करप्ट हुक्मरान काफ़ी ज़्यादा झूठ बोलते हैं। इन लोगों की झूठ बोलने की आदत है, जिस तरह से झूठ बोल बोल करके अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं, उसी तरह से ये लोग दुनिया को बेवकूफ़ समझते हैं। लेकिन अब दुनिया इनकी चालबाजी में आने वाली नहीं है। दुनिया समझ चुकी है कि पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा बहुत ही ख़तरनाक ज़्यादा मुल्क है, इसीलिए कोई भी पाकिस्तान को मुंह नहीं लगा रहा। पाकिस्तान की हालत रोज़ बिगड़ती चली जा रही है। पाकिस्तान दुनिया से भीख की गुहार लगा रहा है, लेकिन किधर से भी पाकिस्तान को भीख मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। IMF भी अपनी शर्तों पर अड़ा है। पाकिस्तान ने जब इसहाक डार को वित्त मंत्री बनाया था तो इसहाक डार ने कहा था कि मैं सब भुगत लूँगा IMF से, लेकिन IMF ने उसे भी नाको चने चबा दिए हैं। अब IMF अपनी बिना शर्तें मनवाए पाकिस्तान को ना तो चबड़नी देगा और ना पाकिस्तान की हालात ठीक होंगे। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।